Hello friends, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। आज बनाएंगे potato garlic रिंग, जिसे हम स्नैक्स, ब्रेकफास्ट या चाय के साथ खा सकते हैं। जिसे बनाने के लिए मैंने आधी कप सूजी ली है। सूजी को बारीक पीस लेंगे। सूजी को पीस लिया है, पाउडर की तरह पीसना है। 2 आलू लिए हैं मैंने, ये बॉईल किए हुए हैं, इन्हें ग्रेट कर लेंगे। उसके बाद एक पैन को गर्म कर लेंगे, उसमें 1 टेबलस्पून तेल ऐड करेंगे। आप चाहो तो बटर भी डाल सकते हैं तेल के बदले। इसमें 1 टेबलस्पून कटा हुआ लहसुन डाल लेंगे, बारीक कटा हुआ। आधी चम्मच चिली फ्लेक्स डाल लेंगे, मिला लेंगे। इन्हें 1 मिनट के लिए भूनना है। अब इसमें पानी ऐड करेंगे। जितना हमने सूजी ली है उतना ही पानी डालेंगे, आधी कप। नमक डाल लेंगे स्वाद के अनुसार। अब इसे 2 मिनट के लिए पका लेंगे। सूजी ऐड कर लेंगे जिसे हमने बारीक पीसा हुआ है। मिला लेंगे सारी चीज़ों को। इसे 2 मिनट के लिए पकाना है। 2 मिनट हो गए हैं। अब इसमें आलू ऐड करेंगे जिसे हमने ग्रेट किया हुआ है। ये तैयार हो गया है, अब इसे निकाल लेंगे। उसके बाद इसमें 2 टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर पाउडर डालेंगे। इससे जो potato rings हैं ये क्रंची बनेंगे। हरा धनिया डाल लेंगे थोड़ा सा कटा हुआ। मिला लेंगे सारी चीज़ों को। इसका हमें डो तैयार करना है। अभी गर्म है थोड़ा सा। तैयार हो गया है डो हमारा। अब इसकी 3 लोइयां निकाल लेंगे। अब एक लोई लेके उसे बेल लेंगे। थोड़ा सा सूखा आटा मिला लेंगे। अब इसे बेलना है।
अब इन्हें हम काट लेंगे कटर से, या कोई कटोरी या ग्लास से आप काट सकते हैं, या बॉटल के ढक्कन से भी आप बना सकते हैं। अब छोटा वाला rings लेंगे, ऐसे काट लेंगे इससे भी। जो बाहर का पार्ट है उसे निकाल लेंगे। अब इन्हें तल लेंगे। तेल गरम हो चुका है। तैयार हो गए हैं potato rings, निकाल लेंगे इन्हें। बन के तैयार हो गए हैं potato rings. अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को शेयर, सब्सक्राइब और लाइक कीजिएगा। Thank you.